Bank Samadhan Vivaran के वीडियो के इस अंक में हम आपका एक बार फिर स्वागत करते हैं। जो हमने पिछले वीडियो के, जिसमें हमने Bank Samadhan Vivaran के अर्थ, उसकी परिभाषा और अंतर के कारणों के बारे में जाना था, आज हम जानेंगे कि इससे संबंधित जो प्रश्न हैं वो कैसे किए जाते हैं, Bank Samadhan Vivaran बनाया कैसे जाता है, उसका फॉर्मेट क्या होता है और उसके पश्चात कुछ प्रश्नों की सहायता से उसको अच्छे से समझने का एक प्रयत्न हम करेंगे। तो शुरू करते हैं कि Bank Samadhan Vivaran बनाने का एक फॉर्मेट क्या होता है। तो बच्चों, जैसा कि हमें पता है, Bank Samadhan Vivaran दो चीज़ों को के बैलेंस को मिलाने के लिए किया जाता है। अंतर के कारणों की हम जांच कर चुके हैं, रोकड़ बही यानी जिसे कैश बुक बोलते हैं, और पासबुक जो बैंक जिसके अंदर एंट्री पास करता है, जिसमें प्रविष्टियां पास करता है। ये एक इसका फॉर्मेट है। फॉर्मेट को डिस्कस करें उससे पहले आखिर हम जानना चाहते हैं किस किस लेन देन से रोकड़ बही में वृद्धि हो सकती है और किस किस लेन देन से पासबुक में वृद्धि या कमी हो सकती है। Bank Samadhan Vivaran जब भी हम बनाते हैं तो ये हमारा एक निश्चित फॉर्मेट होता है, परंतु हमें सबसे पहले ये ध्यान रखना होता है कि किस तिथि को, यानी एज ऑन डेट, किस तिथि को हम लोग इसको बना रहे हैं। सबसे इंपॉर्टेंट है Bank Samadhan Vivaran किस तिथि को बनाया जाता है। यहाँ पर हम विवरण जमा यानी कि प्लस, घटा यानी कि माइनस। Bank Samadhan Vivaran कैसे बनाया जाता है और इसका एक स्टैंडर्डाइज फॉर्मेट क्या होगा, उसके आधार पर हम लोग ये तय करने की कोशिश करेंगे कि किस किस लेन देन से क्या जमा होता है और किस किस लेन देन से क्या क्या चीज़ें इसके अंदर घटाई जाती हैं। जैसा कि हमने अंतर के कारणों में सबसे पहले जाना था, चेक निर्गत किया गया परंतु भुगतान के लिए प्रस्तुत नहीं हुआ। बच्चों, सबसे पहला कारण है कि हम ये जानें कि अगर चेक निर्गत किया जाता है, कोई चेक जारी किया जाता है किसी व्यवसायी के द्वारा, अगर कोई चेक निर्गत किया जाता है किसी व्यवसायी के द्वारा और वो निश्चित तिथि तक भुगतान के लिए प्रस्तुत नहीं किया जाता है, तो इससे सबसे पहला असर किस बुक पे पड़ा हम इसको समझें, और उसके पश्चात फिर किस बुक से उसके ऊपर क्या असर हुआ हम इसको समझ के ही हम लोग बैंक स्टेटमेंट यानी बैंक रिकॉन्सिलेशन स्टेटमेंट, Bank Samadhan Vivran बना सकते हैं। अगर चेक निर्गत किया जाता है, चेक इश्यू किया जाता है, तो उसका सबसे पहला असर जब भी होगा वो रोकड़ बही पे होगा, रोकड़ बही पे। और वो क्या असर होगा रोकड़ बही के ऊपर? रोकड़ बही के अंदर से अमाउंट माइनस कर दिया जाता है, रोकड़ बही से अमाउंट माइनस कर दिया जाता है। अभी हमने देखा चेक इश्यू हुआ, उसका सबसे पहला असर, सबसे पहला जो प्रभाव पड़ा वो किस पे पड़ा? रोकड़ बही पे पड़ा। रोकड़ बही पे क्या असर पड़ा? वो रोकड़ बही माइनस हो गई। दूसरा, चेक जमा किया गया परंतु संग्रहित नहीं हुआ, संग्रहित नहीं हुआ। अगर हमने चेक जमा किया है लेकिन अभी तक उसके ऊपर जो हमारा अमाउंट हमें रिसीव होना चाहिए था बैंक से, अभी तक रिसीव नहीं हुआ, संग्रहित नहीं हुआ, तो उसका भी सबसे पहला असर रोकड़ बही पे पड़ा और क्या असर पड़ा? वो जमा हो गई। तीसरा, ब्याज का जमा होना अथवा लाभांश प्राप्त होना अथवा निवेश पर ब्याज, ये तीन लेन देन हैं। अगर हमारे को बैंक, हमारे बैंक अकाउंट के अमाउंट के अंदर कुछ हमें कोई ब्याज देता है, किसी निवेश के ऊपर हमें कोई ब्याज मिलता है या कहीं से हमें लाभांश की प्राप्ति होती है, तो सबसे पहला असर उसका पासबुक पर होगा। और वो क्या होगा बच्चों? वो होगा कि हमारी पासबुक का बैलेंस बढ़ जाएगा यानी जमा हो जाएगा। बैंक द्वारा शुल्क का लिया जाना, शुल्क का लिया जाना।
बैंक जिस तरीके से अपनी सेवाएँ हमें प्रदान करता है, उसके बदले में बैंक हमसे कुछ शुल्क लेता है। अगर बैंक हमसे कोई किसी तरह का चार्ज या शुल्क लेता है तो उससे हमारी पासबुक के ऊपर उसके बैलेंस को सबसे पहला असर पड़ता है पासबुक पे और बैलेंस उसका हमारा कम हो जाता है। पांचवा, चेक का अनादर हो जाना, यानी चेक डिसऑनर हो गया, चेक का अनादर होना। अगर चेक हमने जमा किया परंतु किसी भी कारण की वजह से चेक का अनादर हो जाता है तो उसका पहला असर पासबुक पे पड़ता है और हमारी पासबुक कम हो जाती है, उसका बैलेंस कम हो जाता है। जबकि अभी तक रोकड़ बही पे उसका कोई असर नहीं हुआ, जिसकी वजह से उनमें डिफरेंस आ सकता है। एक फॉर्मेट है, इसको समझने का प्रयास करेंगे, इसके पश्चात कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चंस करेंगे जिसके आधार पे हमें क्लियर होगा कि Bank Samadhan Vivran बनाया कैसे जाता है। अगला कारण हो सकता है बैंक द्वारा प्रत्यक्ष खर्चों का भुगतान। अगर बैंक डायरेक्टली हमारे एक्सपेंसेस को पेड कर देता है, यानी प्रत्यक्ष रूप से हमारे खर्चों का भुगतान कर देता है, जिसके बारे में अभी हमें जानकारी नहीं है एक निश्चित तिथि तक, तो पासबुक पर उसका असर होता है कि पासबुक हमारी कम हो जाती है, जिसकी वजह से पासबुक और कैशबुक में डिफरेंस आ सकता है। अगला हमारा पॉइंट है बैंक के खाते में हमारे ग्राहक द्वारा एक निश्चित राशि का जमा होना। बच्चों, कई बार क्या होता है कि हमारे जो हमारे कस्टमर होते हैं, जो हमारे ग्राहक होते हैं, वो हमारे ही निर्देश के अनुसार हमारे खाते के, बैंक खाते के अंदर किसी निश्चित राशि को एक निश्चित समय तक जमा कर देते हैं, जिसकी वजह से उसका पहला असर पासबुक में होता है, वो पासबुक बढ़ जाती है और क्योंकि उसका अभी तक कोई भी प्रभाव रोकड़ बही में नहीं हुआ, उस लेन देन का कहीं पर भी लेखा रोकड़ बही में नहीं हुआ, जिससे कि डिफरेंस आ जाता है। जब हम लोग जितने भी हमारे लेन देन हैं उनका किस पे क्या असर पड़ा उसके बारे में हम जानकारी ले लेते हैं, तो Bank Samadhan Vivran बनाना बहुत ही आसान हो जाता है। और इस प्रकार के प्रभाव को जानने के पश्चात ये बिल्कुल स्पष्ट हो गया है कि Bank Samadhan Vivran हम लोग किस तरीके से बहुत ही आसानी से हम इसको बना सकते हैं।
तो Bank Samadhan Vivran हम लोग किस तरीके से बनाएंगे उसके बारे में हमने एक जानकारी, एक पूरा एक जो प्रारंभिक जानकारी है वो हमने इकट्ठी की है। Bank Samadhan Vivran किस तरीके से बनाया जाए, अब इसको अच्छे से हम लोग स्पष्ट कर देते हैं कि किस तरीके से Bank Samadhan Vivran बनाया जाता है। एक प्रश्न लेते हैं और प्रश्न की सहायता से हम इसको बनाने का प्रयत्न करते हैं। मिस्टर मोहन एक व्यवसायी हैं जिनकी पासबुक एवं रोकड़ बही से मिलान करने के पश्चात निम्न लेन देनों का पता चलता है और हमसे कहा गया कि आप एक Bank Samadhan Vivran बनाएं। लेन देन नंबर एक, एक हजार रुपये का चेक निर्गत किया गया परंतु भुगतान के लिए प्रस्तुत नहीं हुआ, प्रस्तुत नहीं हुआ। नंबर दो, दो हजार रुपये का चेक जमा किया गया परंतु संग्रहित नहीं हुआ, नहीं हुआ। नंबर तीन, बैंक द्वारा पाँच सौ रुपये ब्याज का भुगतान जमा हुआ यानी क्रेडिट हुआ, परंतु इसका अभी तक रोकड़ बही में लेखा नहीं हुआ, नहीं हुआ। बैंक द्वारा दो सौ रुपये शुल्क लिया गया, लिया गया, परंतु इसका भी लेखा नहीं हुआ, रोकड़ बही में नहीं हुआ। ये एक हमारे सामने एक प्रश्न है। मिस्टर मोहन एक व्यवसायी हैं जिनकी पासबुक और, और रोकड़ बही से मिलान करने के पश्चात निम्न लेन देनों का पता चला। इसी के अंदर हम एक यहाँ पे एक सूचना और ऐड कर देते हैं कि रोकड़ बही का का शेष दस हज़ार रुपये प्रदर्शित हो रहा है। रोकड़ बही का शेष दस हज़ार रुपये हमें दिखाई दे रहा है, लेकिन रोकड़ बही और जब हम लोगों ने पासबुक का मिलान किया तो हमें ये लेन देन हमें पता चले जिससे कि रोकड़ बही और पासबुक में अंतर आया। एक एक हज़ार रुपये का चेक था जो हमने जारी किया, परंतु उसको भुगतान के लिए अभी तक प्रस्तुत नहीं किया गया। दो हज़ार रुपये का चेक हमने जमा किया, परंतु अभी तक वो संग्रहित नहीं हुआ। बैंक द्वारा पाँच सौ रुपये ब्याज का भुगतान यानी हमारे अकाउंट में जमा हुआ, परंतु अभी तक इसका रोकड़ बही में कहीं लेन देन लेखा नहीं हुआ। बैंक द्वारा दो सौ रुपये शुल्क लिया गया और इसका भी लेखा रोकड़ बही में अभी तक नहीं हुआ। हमसे कहा गया कि आप एक Bank Samadhan Vivran बनाएं जिससे कि रोकड़ बही और पासबुक में अंतर जो हुआ उसके कारणों की पड़ताल कर सकें। तो हमने बनाया Bank Samadhan Vivran। दिनांक, अगर यहाँ पे हमें कोई डेट दी हुई है तो हम उस डेट का जिक्र करेंगे। ये विवरण है हमारे पास, यहाँ जमा कितना प्लस कितना घटा यानी माइनस। शुरुआत हमारे पास रोकड़ बही का शेष, रोकड़ बही का शेष कितना है? दस हजार रुपये है। यहाँ पर ध्यान देने योग्य बात यह है, अगर रोकड़ बही का शेष दो हो सकता है, दो तरीके का हो सकता है। एक रोकड़ बही का पॉजिटिव से शेष है यानी कि प्लस बैलेंस है, एक रोकड़ बही का नेगेटिव बैलेंस यानी कि ओवरड्राफ्ट, जिसे हम लोग हिंदी में अधिविकर्ष कहते हैं, ओवरड्राफ्ट।
अभी हम इसके बारे में अभी चर्चा करेंगे, ओवरड्राफ्ट क्या होता है और अधिविकर्ष क्या होता है। अब हम लोग यहाँ पर एक कोशिश करेंगे कि Bank Samadhan Vivran बनाएं। प्रश्न हमारे सामने है, उसके तथ्य संबंधित जो तथ्य हैं वो भी हमारे सामने हैं। रोकड़ बही का शेष हमारे को दस हज़ार रुपये दिया हुआ है, तो सबसे पहले हम देख जानेंगे कि रोकड़ बही का जब भी शेष हमें दिया जाए तो उसको हम प्लस मान के चलते हैं। नेगेटिव बैलेंस यानी कि जो उसका माइनस बैलेंस होता है वो तब होता है जब वो अधिविकर्ष हो या ओवरड्राफ्ट हो। इसके बारे में चर्चा अभी हम करेंगे। रोकड़ बही का शेष हमारे पास दस हज़ार रुपये है जो हमने प्लस में लिखा। इसके पश्चात इस तथ्य की जानकारी लेते हैं। एक हज़ार रुपये का चेक हमने निर्गत किया परंतु भुगतान के लिए अभी तक वो प्रस्तुत नहीं हुआ। अगर एक हज़ार रुपये का चेक हम इशू कर चुके हैं, हमने बताया था कि अगर एक हज़ार रुपये का चेक निर्गत हुआ है तो उसका सबसे पहला असर क्या हुआ होगा? उसका सबसे पहला असर रोकड़ बही पे हुआ होगा और वो माइनस हो गई होगी। परंतु हमें इसको पासबुक से मैच करना है। पासबुक यानी वो विवरण जो कि बैंक के द्वारा प्रविष्टियां जिसमें पास की जाती हैं। अगर चेक का भुगतान एक हज़ार रुपये का हुआ, पासबुक में उसकी एंट्री नहीं है, तो इसका मतलब ये हो गया है कि कैश बुक हमारी कम हो चुकी है, पासबुक में इसका कोई असर नहीं है। दोबारा से पासबुक से मिलाने के लिए हम इसे एक हज़ार रुपये दोबारा प्लस कर देंगे, यानी उसको वापस बढ़ा देंगे और हम लिखेंगे जो उसका कारण रहा, चेक निर्गत हुआ परंतु भुगतान के लिए प्रस्तुत नहीं हुआ, परंतु भुगतान नहीं हुआ। नंबर एक। नंबर दो, दो हजार रुपये का एक चेक है जो हमने जमा किया परंतु अभी तक संग्रहित नहीं हुआ। अगर हमने दो हज़ार रुपये का एक चेक हमारे अपने बैंक अकाउंट में जमा किया है और अभी तक उसके अंदर उसकी कोई एंट्री नहीं की है, कोई प्रविष्टि पास नहीं हुई है, तो सबसे पहला काम है कि वापस हमें दोबारा से इसके अंदर लिखना है कि क्या वो जमा हुआ या नहीं हुआ। बैंक हमें ये जानकारी दे रहा है कि वो अभी तक संग्रहित नहीं हुआ है, तो हम इसे वापस दो हज़ार रुपये को माइनस कर देंगे और उसका कारण लिखेंगे चेक जमा हुआ परंतु संग्रहित नहीं हुआ, संग्रहित नहीं हुआ। तो आप देखेंगे बच्चों, दोबारा से माइनस करने से हमारा दोनों बैलेंस जो है वो वापस एक जैसा हो जाएगा। बैंक द्वारा पाँच सौ रुपये का ब्याज का भुगतान हमें हो चुका है, परंतु उसकी रोकड़ बही में हमें कोई एंट्री नहीं है, क्योंकि हमें इसको रोकड़ बही को पासबुक से मैच करना है। पाँच सौ रुपये पासबुक में ऑलरेडी ऐड हो चुके हैं, तो हम दोबारा से इसके अंदर पाँच सौ रुपये ऐड करेंगे। ब्याज का जमा होना, ये जमा हो गया है। तीसरा, बैंक के द्वारा दो सौ रुपये का हमसे शुल्क लिया गया। अगर बैंक हमसे कोई शुल्क लेता है तो वो पासबुक में उसकी प्रविष्टि पास करके वो दो सौ रुपये माइनस करेगा बैंक शुल्क, जिसे हम बैंक चार्ज भी बोल सकते हैं। दो सौ रुपये माइनस हुआ। सारे लेन देन हमारे समाप्त हो चुके हैं। अब हमारा जो उद्देश्य है वो ये जानने का है कि आखिर पासबुक का आप कितना शेष रहेगा, जिससे कि रोकड़ बही और पासबुक आपस में मैच हो जाएं, उसका मिलान हो जाए। अब आप देखेंगे प्लस का बैलेंस हमारे को ज़्यादा दिखाई दे रहा है और उस जिसका टोटल आ रहा है ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये। दस हज़ार, एक ग्यारह हज़ार, ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये। इस ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये में से दो हज़ार दो सौ रुपये हम माइनस करेंगे तो हमें निकल कर आता है नौ हज़ार तीन सौ रुपये। नौ हज़ार तीन सौ रुपये का जो बैलेंस हुआ ये पास बुक का शेष कितना आ रहा है, नौ हज़ार तीन सौ रुपये। यानी ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये में से दो हज़ार दो सौ रुपये हमने माइनस किए तो अंतर आया नौ हज़ार तीन सौ रुपये, जो कि पासबुक का शेष है। इस प्रकार हमने देखा कि किस तरीके से जब हमें कारण स्पष्ट कर दिए जाते हैं और उन कारण के स्पष्ट होने के पश्चात Bank Samadhan Vivran बनाने को दिया जाता है, तो इस तरीके से हम Bank Samadhan Vivran बनाते हैं और उसके पश्चात हम ये बता सकते हैं कि रोकड़ बही का शेष इतना है और पासबुक का शेष इतना है, और इन दोनों शेषों को इन अंतर की वजह से हमने एक दूसरे से दोबारा से मिलान कर दिया। तो विद्यार्थियों, हमने जाना कि किस तरीके से Bank Samadhan Vivran हमने बनाया और Bank Samadhan Vivran बनाने के पश्चात रोकड़ बही और पासबुक के दोनों शेषों का हमने मिलान कर दिया। अगले वीडियो के अंक में हम जानेंगे कि किस तरीके से इसके संबंधित और जो प्रश्न हैं वो कैसे किए जाएं और उनको किस तरीके से हम लोग परीक्षा की दृष्टि से सीखें।
और इस वीडियो के अंक में अभी तक के लिए धन्यवाद।